बिहार सरकार द्वारा जो graduation pass करने पर mukhyamantri kanya utthan yojana का तहत जो पचास हज़ार स्कॉलरशिप दिया जाता है, जो भी स्टूडेंट इस योजना का लाभ लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन किए थे, उन सभी स्टूडेंटों के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि आज की इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ कि जिन भी स्टूडेंट का ऑनलाइन आवेदन करने के बाद रेसिडेंट पेंडिंग है, यहाँ पर बहुत दिनों से पेंडिंग बता रहा है, साथ में उसका वेरीफाई नहीं हो रहा है, साथ में उसका फाइनल स्टेटस में यहाँ पर देख लीजिए आप लोगों को फुल वेरिफिकेशन पेंडिंग बता रहा है। तो उन सभी स्टूडेंटों को किस प्रकार ये आप लोगों को सभी चीज़ वेरीफाई करवाना है, वेरीफाई करवाने के बाद आप लोगों को किस प्रकार User ID Password पाना है, तो आज की इस वीडियो के माध्यम से फुल इन्फॉर्मेशन के साथ स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। साथ में कोई भी स्टूडेंट का अगर आप लोगों को कोई भी चीज़ इसमें पेंडिंग है या आप लोगों की ये यहाँ पर देख लीजिए रेसिडेंट स्टेटस या पेंडिंग है, नहीं तो बहुत स्टूडेंट के यहाँ पर देख लीजिए आप लोगों को अकाउंट स्टेटस यहाँ पर पेंडिंग नहीं तो आप लोगों को रिजेक्ट का ऑप्शन आएगा। तो आप लोगों को किस प्रकार इस समस्या का समाधान करना है तो सभी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। साथ में अगर आप लोग पहली बार इस चैनल पर देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए, क्योंकि bihar graduation scholarship के रिगार्डिंग कोई भी छोटी बड़ी अपडेट आता है तो सबसे पहले इस चैनल के द्वारा आप लोगों तक पहुँचा दिया जाता है। साथ में मेरे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सअप ग्रुप में अभी तक ज्वाइन नहीं किए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप लोग अवश्य ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो भी अपडेट आता है तो सबसे पहले वहाँ पर भी शेयर कर दिया जाता है। तो सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी बता दूं कि बहुत स्टूडेंट का कमेंट रहता है कि आपसे हम Contact कैसे करेंगे। तो आप लोगों को बता दूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे टेलीग्राम ग्रुप, आप लोगों को व्हाट्सअप ग्रुप, साथ में मेरे इंस्टाग्राम के थ्रू आप लोग Contact कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का आईडी आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नहीं तो आप लोग क्या करेंगे मेरे व्हाट्सअप के थ्रू भी Contact कर सकते हैं। तो आप लोगों को क्या करना है, तो सबसे पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो आप लोगों को व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक मिलेगा, उस व्हाट्सअप ग्रुप में आप लोगों को आसानी से ज्वाइन कर लेना है। ज्वाइन करने के बाद आप लोगों को एडमिन जो भी है, एडमिन मैं हूँ वो, तो आप लोगों को एडमिन से Contact करना है, तो आप लोगों को हमसे Contact आसानी से हो जाएगा। तो मैं आप लोगों को अब बता दिया हूँ। उसके बाद आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, जिन भी स्टूडेंट का यहाँ पर अकाउंट स्टेटस या तो आप लोगों को पेंडिंग है या तो आप लोगों को रिजेक्ट है, तो इन स्टूडेंट को क्या करना है, तो इन स्टूडेंट को आप लोगों को क्या करना है, तो सबसे पहले आप लोगों को बता दूं कि इस पर मैं पहले से वीडियो बना दिया हूं, तो आप लोगों को वो वीडियो जाकर देख लेना है। नहीं तो मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोगों के यहाँ पर अकाउंट स्टेटस या तो रिजेक्ट है या तो पेंडिंग है, तो आप लोगों को अपने बैंक अकाउंट में आधार सीडेड करवाने की आवश्यकता है। तो आधार सीडेड किस प्रकार करवाना है, आप लोगों को किस प्रकार आप लोगों को अपने अकाउंट में चेक करना है, तो उस पर मैं पहले से वीडियो बना दिया हूँ। अगर आप लोगों वीडियो नहीं देखे तो आप लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं, नहीं तो मेरे चैनल पर भी आप लोग विजिट करके आसानी से देख सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को बता दूं कि बहुत स्टूडेंट का ये भी आप लोगों को यहाँ पर क्वेश्चन होगा कि मेरे पहले से आधार सीडेड है फिर भी यहाँ पर रिजेक्ट पेंडिंग बता रहे हैं, तो आप लोगों को उन स्टूडेंट को आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है, आप लोगों की ये खुद ऑटोमेटिक आप लोगों को वेरीफाई हो जाएगा। साथ में जिन भी स्टूडेंट को आधार सीडेड नहीं है उसको पहले आधार सीडेड करवाना ही पड़ेगा। उसके बाद आप लोगों को आधार सीडेड करवाने के बाद आप लोगों को चार सप्ताह के अंदर आप लोगों को वेरीफाई किया जाएगा। ये नहीं आप लोगों को समझ लेना कि आप लोगों को तुरंत आधार सीडेड हो गया उसके बाद आप लोगों को तुरंत वेरीफाई कर दिया जाता है, तो आप लोगों को चार सप्ताह लगता है इसको वेरीफाई होने में, तो आप लोग ध्यान देंगे।
उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए, अब आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोगों के अकाउंट स्टेटस अगर आप लोगों को पेंडिंग है, बहुत दिनों से वेरीफाई नहीं हो रहा है, तो आप लोगों को अब क्या करना है। तो आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोग जो भी डोमिसाइल सर्टिफिकेट दिए हैं या आप लोगों को रेसिडेंट सर्टिफिकेट उसी को कहते हैं और आवासीय प्रमाण पत्र भी आप लोगों को उसी को कहते हैं। अगर आप लोग जो भी आप लोग रेसिडेंट सर्टिफिकेट दिए थे वो आप लोगों को सही होना चाहिए और आप लोगों को अस्थाई आप लोगों को रेसिडेंट सर्टिफिकेट होना चाहिए। साथ में आप लोगों को जो भी आधार कार्ड पर एड्रेस है वही आप लोगों को एड्रेस आप लोगों को रेसिडेंट सर्टिफिकेट पे भी होना चाहिए, साथ में पिन कोड के साथ। अगर उसके बावजूद अगर आप लोगों को ये पेंडिंग है, साथ में यहाँ पर रेसिडेंट सर्टिफिकेट आप लोगों को अगर पेंडिंग है, तो अब आप लोगों को कुछ करने की आवश्यकता नहीं। आप लोगों को जब तक नहीं ये वेरीफाई हो जाता है तब तक आप लोगों को वेट करना है। आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोगों को यहाँ पर देख लीजिए फाइनल स्टेटस में आप लोगों को रिजेक्ट का ऑप्शन आप लोगों को शो करने लगे तो आप लोगों को समझ लेना है कि आप लोगों को फिर से री अप्लाई करना है। अगर आप लोगों को यहाँ पर आप लोगों को फुल वेरिफिकेशन पेंडिंग लिखा है तो आप लोगों को कुछ नहीं करना है। आप लोगों को ये यहाँ पर जब तक ना आप लोगों को वेरीफाइड लिखा जाएगा, आप लोगों को यहाँ पर user ID and password provide लिखा जाएगा, तो आप लोगों को समझ लेना है कि User ID password मिल गया है। उसके बाद आप लोगों को फॉर्म को फाइनलाइज करना है। आप लोगों को जब तक यहाँ पर फुल वेरिफिकेशन पेंडिंग है तब तक आप लोगों को User ID password नहीं मिलेगा। साथ में आप लोगों को बता दूं कि तब तक ना आप लोग फिर से री अप्लाई कर सकते हैं। बहुत स्टूडेंट का ये भी सवाल था कि बहुत दिनों से यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर रेसिडेंट सर्टिफिकेट पेंडिंग है, फुल वेरिफिकेशन पेंडिंग है, तो क्या मैं फिर से अप्लाई कर दूँ? तो आप लोगों को बता दूँ कि जब तक नहीं ये फॉर्म रिजेक्ट होगा तब तक ना आप लोगों को फिर से री अप्लाई होगा। अगर आप लोग वहाँ पर री अप्लाई करने के लिए जाओगे तो वहाँ पर आधार नंबर ऑलरेडी एग्जिस्ट का ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसलिए आप लोग तब तक ना आप लोग क्या करेंगे, वहाँ पर आप लोगों को वो प्रॉब्लम आप लोगों को सॉल्व होगा तब तक ना आप लोगों की ये फॉर्म आसानी से इसमें अगर आप लोगों को फाइनल स्टेटस में रिजेक्ट का ऑप्शन शो करे तो आप लोगों को फिर से अप्लाई कर लेना है। अगर यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर देख लीजिए फुल वेरिफिकेशन पेंडिंग है, इधर अगर आप लोगों को रिजेक्ट है तो आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है, ये आप लोगों को ऑटोमेटिक आप लोगों को वेरीफाई कर दिया जाएगा, नहीं तो आप लोगों को सही कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को बता दूं कि जिन भी स्टूडेंट का या तो आधार पेंडिंग है या तो आप लोगों का नाम पेंडिंग है या बैंक पेंडिंग है, जो भी पेंडिंग है तो आप लोगों को इंतजार करना है जब तक ना आप लोगों को वेरीफाई होता है या आप लोगों को रिजेक्ट होता है। रिजेक्ट हो जाएगा तो आप लोगों को फिर से री अप्लाई कर लेना है और आप लोगों को फिर से सही डिटेल डालना है। साथ में बहुत स्टूडेंट का ये भी सवाल था कि दो तीन बार मैं अप्लाई कर चुका हूँ फिर भी रिजेक्ट किया जा रहा है, तो आप लोगों को अब कुछ नहीं करना है, आप लोगों को अप्लाई करते जाना है। उसके बाद आप लोगों को ऑटोमेटिक इसको वेरीफाई कर दिया जाएगा। तो मैं आप लोगों को सभी जानकारी बता दिया, उसके बावजूद अगर कोई डाउट है, प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। साथ में पहली बार चैनल पर देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए, क्योंकि bihar graduation scholarship की रिगार्डिंग कोई भी छोटी बड़ी अपडेट आता है तो सबसे पहले इस चैनल के द्वारा आप लोगों तक पहुंचा दिया जाता है। साथ में बहुत स्टूडेंट का ये भी सवाल था कि हम पाँच दिन पहले ऑनलाइन आवेदन किए, अभी तक नहीं वेरीफाई हुआ है, तो आप लोगों को बता दूं कि दो से तीन सप्ताह इसको आप लोगों को वेरीफाई होने में लगता है।
आप लोगों को दो से तीन सप्ताह के अंदर आप लोगों को या तो आप लोगों को पूरी तरह वेरीफाई किया जाएगा, नहीं तो आप लोगों को फॉर्म को रिजेक्ट किया जाएगा। तो ये नहीं आप लोगों को कमेंट आना चाहिए कि आप लोगों को इतना दिन हो गया वेरीफाई अभी तक नहीं हुआ, तो आप लोगों को कम से कम इक्कीस दिन आप लोगों को इंतजार करना है। इक्कीस दिन के अंदर आप, आप लोगों को अगर वेरीफाई नहीं होता है तो उसके अंदर आप लोगों को फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसलिए मैं आप लोगों को सभी जानकारी बता दूँ। साथ में आप लोगों को अगर कोई डाउट है, प्रॉब्लम है, तो इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। साथ में पहली बार चैनल पर देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए। साथ में मेरे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सअप ग्रुप में अभी तक ज्वाइन नहीं किए तो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप लोग अवश्य ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो भी अपडेट आता है तो सबसे पहले वहाँ पर भी शेयर कर दिया जाता है। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।